सो हेलो गाइस, जैसे कि एक सीरीज़ चल ही रही है सोल ऑफ फूड की बात कर रहे हैं हम, जिसके अंदर मसल्स की बात कर रहे हैं। फर्स्ट एंड सेकंड लेयर मैं बता चुकी हूँ प्रीवियस वीडियोस में। ये थर्ड पार्ट है, इसके अंदर हम थर्ड लेयर बात करने वाले हैं। तो अगर मसल्स की बात करें, जो बात करेंगे वो है flexor hallucis brevis, flexor digiti minimi brevis and adductor hallucis. तो ये तीनों मसल्स को हम origin, insertion of supply and action detail में देखेंगे। तो स्टार्ट करते हैं। सो, अगर आपको दिख रहा होगा विजुअली, ये है वो तीनों मसल्स जो हम डिस्कस करने वाले हैं। अगर नेमिंग से स्टार्ट करें तो ये जो वाई शेप्ड आपको एक मसल दिख रही होगी, वाई शेप दिख रही है, तो इसकी एक पेकुलरिटी है कि इसके वाई शेप्ड टेंडन्स होते हैं और इसका नाम है flexor hallucis because big toe पे है ये, ब्रेविस, ठीक है। तो ये इसका नाम हो गया, इस तरह से है ये। नेक्स्ट जो मसल्स है वो अगर देखो, एक तो ये है, ठीक है, एक है ये, और ये एक तीन अलग से दिख रहे हैं। तो ये जो है this one, this is the oblique head, और ये जो तीनों हैं ये है ट्रांसवर्स हेड। तो ये किसके हैं? ये है एडक्टर हैलोसिस के, क्योंकि ये भी इंसर्ट बिग टो पे ही हो रहे हैं। So this is adductor hallucis, transverse head ये तीनों, and this one is on oblique head. फिर एक ये जो आपको मसल दिख रही है ये लिटिल टो पे है, तो इसको हम बोल रहे हैं फ्लेक्सर डिजिटे मिनिमे ब्रेविस, ठीक है। फ्लेक्सर डिजिटे मिनिमे हमने फर्स्ट लेयर में देखी थी, बट ये ब्रेविस है। तो इस तरह से आपको समझ में आ गया होगा इनकी ओरिजिन, इंसर्शन और सप्लाई हम देखने वाले हैं। तो ये थर्ड लेयर है, ठीक है, इसके ऊपर सेकंड है और उसके ऊपर फर्स्ट लेयर है। तो ये थर्ड लेयर की बात करें, तीन मसल्स हैं। अब देख लेते हैं इनके ओरिजिन इंसर्शन। सो ये जो मसल हम देख रहे हैं दिस वन, मैंने बताया था वाई शेप टेंडन है, ये है फ्लेक्सर हैलोसिस ब्रेविस, ठीक है। अब इसके अंदर भी लिम्स होते हैं, तो ये जो है ये मीडियल लिम्ब है, ठीक है, अलग से दिख रहा है ना ये, और ये है लेटरल लिम्ब। ओरिजिन की बात अगर करें तो लेटरल लिम्ब का जो ओरिजिन है वो यहाँ से हो रहा है। ये बोन आपको पता है, ये है क्यूबॉइड बोन, तो इससे इसका ओरिजिन हो रहा है, और उसके साथ साथ ही लेटरल क्यूनिफॉर्म से भी हो रहा है, तो ये लेटरल क्यूनिफॉर्म है। तो लेटरल लिम्ब का ओरिजिन जो है क्यूबॉइड बोन से और लेटरल क्यूनिफॉर्म से हो रहा है। मीडियल लिम्ब की अगर ओरिजिन की बात करें तो ये कंटिन्यूएशन होता है टिबियलिस पोस्टीरियर का। अगर आपने टिबियलिस पोस्टीरियर का ओरिजिन इंसर्शन पढ़ा होगा तो समझ में आएगा, वरना मैं आपको बता देती हूँ कि मीडियल लिम्ब का जो ओरिजिन होता है वो है टिबियलिस पोस्टीरियर का कंटिन्यूएशन।
ठीक है, तो ये याद रखने की बात है कि ये वाई शेप टेंडन होता है फ्लेक्सर हैलोसिस ब्रेविस का। दो लिम्स होते हैं, मीडियल एंड लेटरल। लेटरल का जो है क्यूबॉइड बोन और लेटरल क्यूनिफॉर्म से ओरिजिन हो रहा है, और medial limb is a continuation of tendon of tibialis posterior. Insertion की बात कर लें अगर, तो इसका इंसर्शन जो है, तो इसका इंसर्शन है वो हो रहा है proximal phalanx of big toe में। ये प्रॉक्सिमल फैलेंक्स है बिग टो का, तो यहाँ इसका इंसर्शन हो रहा है proximal phalanx of big toe में। तो I hope clear हो गया होगा कि ओरिजिन दो में हो रहा है, medial limb, lateral limb. Lateral जो है क्यूबॉइड बोन और लेटरल क्यूनिफॉर्म से आ रहा है। मीडियल लिम, लिम्ब जो है वो टिबियालिस पोस्टीरियर के टेंडन का कंटिन्यूएशन है। इंसर्शन ऑब्वियसली बिग टो पे होगा, but proximal phalanx of big toe के पे इंसर्ट हो रहा है। अगर नर्व सप्लाई की बात करें तो मैंने यहाँ पे बताया था ये जितना भी एरिया होता है यहाँ पे कौन सी नर्व सप्लाइड होती है, सप्लाई करती है, वो है मीडियल प्लांटर नर्व। तो medial plantar nerve is supplying flexor hallucis brevis. ठीक है, एक बात ये हो गई है। फिर अगर एक्शन की बात करें तो फ्लेक्सर है तो फ्लेक्स करेगा प्रॉक्सिमल फैलेंक्स को। ठीक है, कहाँ पे, यहाँ पे मेटाटार्सो फेलेंजियल जॉइंट पे, ये मेटाटार्सल्स हैं, ये फैलेंक्स हैं, तो इस जॉइंट पे यहाँ पे फ्लेक्शन करेगा प्रॉक्सिमल फैलेंक्स का। ठीक है, ये इसका एक्शन हो गया। तो हम नेक्स्ट की बात कर लेते हैं हम। सो गाइस, जैसे कि मैं पहले भी बता चुकी हूँ, दो इसके हेड्स हैं, ऑब्लिक एंड ट्रांसवर्स। तो ये कौन सी मसल है, ये एडक्टर हैलोसिस है, एडक्टर हैलोसिस। ठीक है, so this is adductor hallucis muscle. ठीक है, अगर ओरिजिन की बात करें, सबसे पहले हम ऑब्लिक हेड के ओरिजिन की बात कर लेते हैं। तो ये दिख रहा है, ये भी दिख रहा है और ये भी दिख रहा है। तो ये क्या है, ये है मेटाटार्सल्स। तो इसका ओरिजिन कहाँ से हो रहा है, second, third and fourth metatarsals के बेसिस से हो रहा है। ठीक है, मेटाटार्सल्स हैं ये वाले, इनके बेसिस से मेटाटार्सल के सेकंड, थर्ड एंड फोर्थ से ओरिजिन हो रहा है। इसके अलावा ये जो टेंडन्स है ना, ये टेंडन्स हैं कंटिन्यूएशन किसके, ये हैं टेंडन ऑफ पेरोनियस लॉन्गस की continuation, tendon of peroneus longus के कंटिन्यूएशन। जब पेरोनियस लॉन्गस पढ़ेंगे तो उसमें समझ में आएगा उसके टेंडन्स कंटिन्यू होते हैं और इस तरह से इसका ओरिजिन होता है एडक्टर हैलोसिस का। तो ऑब्लिक हेड का समझ में आ गया कि मेटाटार्सस के बेसिस से हो रहा है और पेरोनियस लॉन्गस के टेंडन से हो रहा है। ट्रांसवर्स की बात करें, अगर ये ट्रांसवर्स हेड है तो इनका कोई बोनी ओरिजिन नहीं होता है। अब यहाँ पे दिख रहा है तो कंफ्यूज नहीं होना, ठीक है, कोई बोनी ओरिजिन, ओरिजिन नहीं है ट्रांसवर्स हेड का।
सारे जो इसके ओरिजिन है वो लिगामेंट से आ रहे हैं, ठीक है। अब कौन कौन से लिगामेंट से आ रहे हैं? तो डीप मेटाटार्सल से आ रहा है, ठीक है, डीप मेटाटार्सल लिगामेंट से आ रहा है और प्लांटर लिगामेंट से आ रहा है। तो ये सारा लिगामेंट से इसका ओरिजिन हो रहा है, बोनी ओरिजिन नहीं है यहाँ पे। ये कंफ्यूज नहीं होना कि ये बोन पे अटैच्ड हो रहा है तो बोनी ओरिजिन है, नहीं, लिगामेंट से ओरिजिन हो रहा है इसका, ठीक है। तो समझ में आ गया होगा कि एडक्टर हेलोसिस, देखो सबसे पहले एडक्टर हेलोसिस है, ऑब्लिक हेड, ट्रांसवर्स हेड है। ऑब्लिक हेड जो है basis of the second, third and fourth metatarsal से आ रहा है और पेरोनियस लॉन्गस के टेंडन से आ रहा है। ट्रांसवर्स हेड का कोई बोनी ओरिजिन नहीं है, सारे लिगामेंट से आ रहा है, डीप मेटाटार्सल, प्लांटर लिगामेंट से। अगर इसकी इंसर्शंस की बात करें, यहाँ पे दिख रहा है इंसर्शन हेलोसिस है तो हेलोसिस यानी कि बिग टो भी होगा। तो ये कहाँ पे इंसर्ट हो रहा है? यहाँ पे एक पेक्युलैरिटी है इन तीनों में, तीनों मसल्स में कि ये प्रॉक्सिमल फैलेंक्स पे ही इंसर्ट हो रहे हैं। So on the lateral side of the base of the proximal phalanx of big toe पे ये इनका इंसर्शन हो रहा है। कहाँ पे हो रहा है? प्रॉक्सिमल फैलेंक्स पे ही इनका इंसर्शन हो रहा है, तीनों flexor hallucis brevis, adductor hallucis और फ्लेक्सर डिजिटी मिनिमी में भी वो भी प्रॉक्सिमल फैलेंक्स पे ही होगा। जैसे हमने फर्स्ट लेयर में देखा था उनका इंसर्शन भी प्रॉक्सिमल फैलेंक्स पे हो रहा था, तो यहाँ पे भी इन सब का इंसर्शन प्रॉक्सिमल फैलेंक्स पे ही हो रहा है। बस इतना है कि हेलोसिस वाली हैं तो उनके बिग टो पे होगा और डिजिटल मिनिमी में होगा तो उनका लिटिल टो पे इंसर्शन होगा। तो ओवरऑल अगर समझ में आ गया होगा तो यही है इनका ओरिजिन इंसर्शन। नर्व सप्लाई की बात करें तो लेटरल प्लांटर नर्व, इस तरफ से देखो तो लेटरल प्लांटर नर्व इसको सप्लाई करती है, ठीक है, और यहीं पे टर्मिनेट होती है वो। अगर बात करें एक्शन की, एक्शन क्या है तो एडक्टर्स हैं तो एडक्ट करेंगे ग्रेट टो को, एडक्ट मतलब पास लेके आएंगे टुवर्ड्स द सेकंड टो, तो यहाँ से ये इसको इस तरफ ला सकता है, it adducts towards the second toe, है ना, ये इसका काम हो सकता है। और ट्रांसवर्स आर्चेस को मेंटेन करने में भी इसका काम होता है, ठीक है, ट्रांसवर्स आर्चेस को भी मेंटेन करता है। तो origin, insertion, nerve supply and action यही है एडक्टर हेलोसिस का। एक और बची हमारी जो है फ्लेक्सर डिजिटी मिनिमी ब्रेविस, उसके बारे में बात कर ले। सो गाइज जो यहाँ पे आपको मसल दिख रही है ये है फ्लेक्सर डिजिटे मिनिमी ब्रेविस, ठीक है। अब इसके ओरिजिन की बात करें तो यहाँ पे ओरिजिन दिख रहा है, ये क्या है, ये है मेटाटार्सल। तो originating from the base of फिफ्थ मेटाटार्सल, ठीक है, फिफ्थ मेटाटार्सल से ओरिजिनेट हो रहा है। इसके अलावा पेरोनियस लॉन्गस भी इसका इंसर्श ओरिजिन कराता है। तो पेरोनियस लॉन्गस हमने कहाँ पे देखा था? एडक्टर हेलोसिस में भी देखा था, फ्लेक्सर हेलोसिस ब्रेविस में भी कराता है और यहाँ पे भी कराता है। तो पेरोनियस लॉन्गस का काफ़ी इंपॉर्टेंस है, उसके टेंडन जो है इसका ओरिजिन कराते हैं और इसके अलावा base of the fifth metatarsal से आ रहा है। इंसर्शन दिख रहा है, इंसर्शन कहाँ पे हो रहा है मैंने ऑलरेडी बता दिया था इन मसल्स का कि ये proximal phalanx of little toe पे इनका इंसर्शन हो रहा है, ठीक है। तो proximal phalanx of little toe पे इसका इंसर्शन हो रहा है और ओरिजिन हो रहा है फिफ्थ मेटाटार्सल से। नर्व सप्लाई की अगर बात करें, nerve supply is from the lateral plantar nerve, superficial one, ठीक है। जब अलग से पढ़ेंगे लेटरल प्लांटर नर्व तो उसमें भी समझ में आ जाएगा कौन से सुपरफिशियल पे दे रहे हैं, डीप कौन सा दे रहे हैं, बट यहाँ पे समझ में आना चाहिए लेटरल प्लांटर नर्व से हो रहा है इसका नर्व सप्लाई। फ्लेक्सर है तो फ्लेक्स करेगा प्रॉक्सिमल फैलेंक्स, कहाँ पे? Metatarsophalangeal joint of the little toe, flex करेगा क्या? प्रॉक्सिमल फैलेंक्स को, यही इसका एक्शन है। तो ओरिजिन इंसर्शन नर्व सप्लाई हो गया। तीनों मसल्स हमने पढ़ ली थर्ड लेयर की, आई होप समझ में आई होंगी और याद रखना ज़रूरी है। फ्लेक्सर हेलोसिस ब्रेविस है, एडक्टर हेलोसिस है और ये फ्लेक्सर डिजिटी मिनिमी ब्रेविस, ये तीन मसल्स हैं थर्ड लेयर की। नेक्स्ट वीडियो में हम फोर्थ लेयर के बारे में बात करेंगे और ये लास्ट होगी वो वीडियो इस सीरीज़ की। Thank you for watching.